लीडरशिप की तमाम तर रिसर्च को अगर हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हम कैटेगराइज करना चाहें और देखना चाहें कि उसमें कौन से इम्पॉर्टेंट एराज हैं, कौन से इम्पॉर्टेंट फेजेस हैं, तो इसको हम चार फेजेस में कैटेगराइज कर सकते हैं, जिसमें कि हमें एक पैराडाइम शिफ्ट नज़र आता है जो कि उनकी थिंकिंग में, उस अप्रोच में नज़र देखने को मिलता है या फ़िलासफ़ी में देखने को मिलता है, जो कि लीडरशिप की प्रैक्टिस और उसकी डेली इम्प्लीमेंटेशन को एनालिसिस करती है, उसको देखती है कि किस तरह से एक लीडरशिप सिचुएशन दूसरे से फ़र्क है। इब्तदाई जो दौर है उसका वो 1940s तक का काम है, 1940 से 60 तक दूसरा दौर है, 1960 से 80s तक तीसरा दौर है और 1980s के बाद से इसमें आ, और तब्दीली नज़र आती है स्कूल ऑफ थॉट में, तो वो चौथा उसका फ़ेज़ हम समझ सकते हैं। जो इब्तदा हुई लीडरशिप रिसर्च की, अगरचे वो कई सैकड़ों साल पुराना है उसका सिलसिला, लेकिन हमें जो नाइनटीन फोर्टीज़ तक जो काम है उसमें बेसिकली स्कूल ऑफ थॉट ये एग्जिस्ट करता था कि leaders are born, they are born with certain skill set and qualities, जिसके तहत वो लीडर होते हैं। They are born in big families, big names, और जिसमें डायनेस्टी की अप्रोच आप समझिए या शहनशाहियत की अप्रोच समझिए, एक सर्टन ख़ानदान की हुक्मरानी समझें उस तबके में, उस प्रोफेशन में। सो ये स्कूल ऑफ थॉट बहुत स्ट्रॉन्ग था। सो बहुत ज़्यादा उस वक्त हमें एक प्रिवेलेंट नज़र आता है उस वाले ईरा में, जिसमें कि ग्रेट मैन थ्योरी भी एग्जिस्ट करती है और फिर 1940 से 60 तक भी हमें ट्रेट थ्योरी के तहत भी यही क्लेम देखने को मिला, लेकिन उसमें ये देखा जाने लगा कि अदर देन फैमिली नेम्स क्या कौन से एट्रीब्यूट्स हैं, कौन से स्किल सेट्स हैं या करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि किसी भी इंसान में इनेट होते हैं, इनहेरिटेड होते हैं, जेनेटिकली या बाय बर्थ मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से वो लीडर होता है। सो, गोया ये का अगेन एक पैसिव रोल दे दिया गया इंसान की उस सलाहियत को स्लाइटली अंडरमाइन किया गया जिसके तहत कोई भी इंसान अपनी ज़िंदगी में बेहतर बेहतरी ला सकता है। उसकी बजाय कुदरत के तहत आप जिस क्वालिटीज़ के साथ पैदा होते हैं, यानी if you are born with certain qualities and skill set then you can lead and you can become a leader. लेकिन अगर आप बाय बर्थ आप में नहीं मौजूद हैं वो स्किल सेट, तो फिर आप में लीडरशिप को भूल जाना चाहिए आपको, you can not be a leader then. So trait theory में भी ये वाला ही हमें बाज़गश्त इसी आवाज़ की सुनाई देती है। बिहेवियरल थ्योरी में ये क्लेम चेंज होता हुआ नज़र आया और उन्होंने ये बात आ, कहनी शुरू की कि हर इंसान को या सर्टन एक पैराए में ढालने के लिए अगर आप एक्सपोजर दें, ख़ास तरह का, ख़ास तरह की ट्रेनिंग दें, तो उसके बिहेवियर में तब्दीली लाई जा सकती है और उसको आप लीडरशिप के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं।
बिहेवियरल थ्योरी और ट्रेट थ्योरी में कॉमन जो फैक्टर था वो ये था कि दोनों ने सर्टन तरह की स्किल सेट्स की प्रिडिक्ट प्रिडिक्शंस की कि ये अगर होंगे और तो आप जब ये तैयार कर लें, चाहे ट्रेनिंग के ज़रिए या चाहे बाय बर्थ आपको मिले, then you can be a leader. और उन्होंने ये क्लेम किया कि वो स्किल सेट या वो एट्रीब्यूट्स या वो करेक्टरिस्टिक्स अगर एक लीडर में होते हैं तो वो हमेशा ही उसमें मौजूद होते हैं, चाहे हालात कुछ भी हों, तो वो इंसान हमेशा ही उन सलाहियतों को लेके एक सा ज़िंदगी में चलता है। आ, इस थ्योरी को ग्रेजुअली चैलेंज किया जाने लगा जैसे जैसे वक्त गुजरा और जैसे जैसे इंसानों की कॉमन मैन की और ये स्कूल ऑफ थॉट इमर्ज किया कि कोई भी कॉमन मैन भी आप उस तरह से तैयार भी कर सकते हैं और इर्द गिर्द के एनवायरनमेंट्स किस हद तक आपके लिए कंट्रोलेबल होते हैं कि आप हमेशा अपने मूड के मुताबिक उनको रूल कर सकें या लीड कर सकें। Is it is it going to be possible forever or not? So उसके तहत कॉन्टिंजेंसी थ्योरी इमर्ज की। कॉन्टिंजेंसी थ्योरी में फर्स्ट टाइम ये बात चैलेंज की गई कि consistency that is claimed as the main thought within the behavioural theory and trait theory, उसकी कंसिस्टेंसी किस हद तक हमेशा रह सकती है ज़िंदगी में या नहीं, बिकॉज लाइफ में जो वाहिद कांस्टेंट है इस फिजिकल वर्ल्ड की, फिजिकल जो हमारी ज़िंदगी है उसके अंदर the only constant thing is change itself. Life changes with every day. So to what extent the attributes, the skill set or the training impact can be consistent जो कि आपके साथ लाइफ लॉन्ग चलेगा। सो, इसके तहत ये क्लेम किया जाने लगा कि सर्टन सिचुएशंस जो कि आपके इर्द गिर्द ज़िंदगी में प्रिवेलेंट होती हैं, लीडरशिप की क्वालिटीज़ और एट्रीब्यूट्स भी उन सिचुएशंस के साथ इंटरेक्ट करते हैं और एक को कंस्ट्रक्टिविज्म के तहत उसके अंदर लीडरशिप की अप्रोच में भी तब्दीली आती है, स्टाइल में भी तब्दीली आती है और ये भी देखने को मिलता है कि किस अंदाज से लीडर्स अपनी उन स्किल सेट्स को यूज़ कर रहे हैं, कहाँ पे कोई स्किल सेट बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली इमर्ज होता है, जब वो एनवायरनमेंट या सिचुएशन चेंज हो जाती है तो हो सकता है कि वो स्किल सेट कम्प्लीटली सबसाइड कर जाए और वो एक और हमें क्वालिटी देखने को मिले जो कि कॉन्टिंजेंट है, डिपेंडेंट है चेंजिंग एनवायरनमेंट और सिचुएशन के साथ।